सभी साथियों को जय जोहार। कल से हमारे कुछ मित्र बहुत ही ज़्यादा विचलित हैं वित्त विभाग के आदेश को देखकर, जिसमें यह स्पष्ट किया गया गया है कि आगामी जितनी भी सीधी भर्ती होगी, नियमित भर्तियां होंगी, उन सभी भर्तियों में तीन साल का प्रोबेशन पीरियड होगा। उस तीन साल के प्रोबेशन पीरियड में फर्स्ट ईयर में टोटल सैलरी जो फिक्स्ड सैलरी होगी उसका सेवेंटी परसेंट पेमेंट होगा, फिर सेकेंड ईयर में एटी परसेंट होगा और थर्ड ईयर में नाइन्टी परसेंट होगा। उस ड्यूरेशन में कोई इंक्रीमेंट भी नहीं मिलेगा। और साथ ही साथ एक जो गलत वर्ड जिसमें इस्तेमाल किया गया है वो है स्टाइपेंड। जब ये आदेश मैंने पढ़ा था तो मुझे भी थोड़ी सी बौखलाहट हुई थी, थोड़ा सा गुस्सा आया था मुझे भी इस आदेश को पढ़ने के बाद में। फिर काफ़ी मैंने विचार किया और आज सुबह कुछ मित्रों से चर्चा के बाद में कुछ निष्कर्ष में आ पाया हूँ मैं, जो आप सभी से मैं साझा कर रहा हूँ। कृपया थोड़ा सा समय देंगे और इस वॉइस रिकॉर्डिंग को पूरी सुनने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात, हम लोगों ने कुछ दिन पहले आदरणीय राज्यपाल महोदया से मुलाकात की थी और उनसे अपना विचार रखा था कि भर्ती को कैसे भी करके जल्दी से जल्दी कंप्लीट करें और यदि किसी कारण से भर्ती वित्तीय स्थिति के कारण अगर रुक रही है, अगर इसी का ही बहाना है, तो हमें दो वर्ष तक कम वेतन प्रदान किया जाए और जो भी वेतन शेष रहेगा उसको बाद में एरियर्स के रूप में भुगतान कर दिया जाए। दो वर्ष में निसंदेह प्रदेश की आर्थिक स्थिति सुधर जाती। तो हमने ये सुझाव दिया था आदरणीय राज्यपाल महोदया को। अब इस बात को लेकर हम श्योर नहीं हैं कि कहीं ना कहीं राज्यपाल महोदया ने इसमें अपना योगदान दिया है इस निर्णय में, या जैसा भी है, हम इसमें अभी निष्कर्ष पर नहीं आ सकते हैं। पर हमने सुझाव दिया था कि हम दो वर्ष तक भले कम वेतन पर काम करेंगे, लेकिन जो भी वेतन शेष रहेगा उसको एरियर्स के रूप में बाद में भुगतान कर दिया जाए, पर कम से कम लोगों को नियुक्ति आदेश दिया जाए, लोगों को नौकरी दी जाए, ताकि उनकी जो मानसिक स्थिति, जो मानसिक प्रताड़ना वो झेल रहे हैं, उनसे वो मुक्त हो सकें। साथ ही साथ उनको एक भले कम मात्रा में ही, लेकिन एक नियमित वेतन के रूप में एक, एक आय का स्रोत उनका बन सके। दो साल के बाद जो भी भुगतान जो उनका शेष रहता है उसको एरियर्स के रूप में दो तीन किस्तों में भुगतान कर दिया जाए, ये हम सुझाव दिया था। पर इस आदेश में ये कहीं ना कहीं हो सकता है हम लोगों ने कहीं बार बार इन सब बातों को रखा था, तो हो सकता है कि यह बात उन तक पहुंची हो और इसको ही उन्होंने अलग ढंग से इम्प्लीमेंट कर दिया है। हमारा विचार बिल्कुल ऐसा नहीं था। इसमें पहली गलती तो ये कर दी गई है कि इसको स्टाइपेंड कहा गया है, हम शब्द के बिल्कुल भी पक्ष में नहीं हैं स्टाइपेंड के। सेकेंडरी, इसमें एक समस्या ये भी है कि यह seventy percent, eighty percent, ninety percent जो दिया जाएगा स्टाइपेंड, सो कॉल्ड जो स्टाइपेंड वो बोल रहे हैं, वो उसकी जो शेष राशि है सेवेंटी परसेंट में थर्टी परसेंट, एटी परसेंट में ट्वेंटी परसेंट, नाइन्टी परसेंट में टेन परसेंट, जो शेष राशि है वो किसी भी तरह से एरियर्स के रूप में भुगतान नहीं किया जाएगा।
तो सबसे पहले इसके प्लस पॉइंट पे जाते हैं, नेगेटिव पॉइंट पे नो डाउट हम डिस्कस करेंगे लास्ट में, थोड़ा समय लूँगा आप लोगों का। प्लस पॉइंट ये है कि कहीं ना कहीं शासन अब जो है भर्ती का मूड बना रहा है, चाहे वो हमारी भर्ती हो या कोई भी भर्ती हो। तो एक प्लस पॉइंट तो ये है हमारा कि हम ये नहीं बोल सकते डायरेक्ट स्पष्ट कि हमारे लिए ही ये चीज़ लागू की गई, क्योंकि इसमें एक लाइन अलग से जोड़ा गया है कि सीधी भर्ती के पदों पर चयनित शासकीय सेवकों में छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग से चयनित अभ्यर्थी की नियुक्ति भी सम्मिलित है। मतलब पीएससी से जो डिप्टी कलेक्टर और सब जो अधिकारी बन के आएंगे उनके ऊपर भी यही नियम लागू होगा। तो ये किसी तरह की जाति से बम्पर नहीं हो रही है, सभी के लिए लागू रहेगा, यूनिवर्सल है, स्पेसिफिक हमारे लिए नहीं है। पहली बात तो ये है। सेकेंडरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर गवर्नमेंट ने ये आदेश निकाला है तो वित्तीय स्थिति को देखकर निकाला है, तो अगर उनको लग रहा है कि भर्ती करनी है तभी इस तरह का उन्होंने आवश्यक जो भी अमेंडमेंट किया है वो किया है। अगर उनको भर्ती नहीं करनी होती तो उनको अमेंडमेंट करने की भी आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि नेक्स्ट जो पीएससी रिक्रूटमेंट होगा मोस्ट प्रोबेबली एक साल के बाद ही होगा। तो अगर त्वरित देखा जाए तो त्वरित में तो सिर्फ और सिर्फ शिक्षक भर्ती में नज़र आ रही है, और अभी हाल में जो मेडिकल की जो आए हैं वैकेंसीज आए हैं वो तो उनको भी पेपर होना है, बहुत सी चीज़ें, बहुत लंबा प्रोसेस है। तो हाल फिलहाल में पुलिस की नियुक्ति और शिक्षक की नियुक्ति ही नज़र आ रही है इसमें। तो कहीं ना कहीं डायरेक्ट इम्पैक्ट उसका है और उसके लिए ही शायद ये इसको इंस्टेंटली जो है लागू किया गया है। तो ये हमारे एक प्लस पॉइंट है कि हमको नियुक्ति आदेश जल्दी मिल सकता है। कब मिलेगा इसकी अभी सर्टेनिटी नहीं है, पर मिल सकता है, इसकी संभावना बन चुकी है इससे। चूँकि इसमें कुछ लूप होल्स हैं, उस पर अभी फ़िलहाल नहीं जाते हैं। तो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि शिक्षित जो बेरोजगार थे, जो प्रशिक्षित बेरोजगार थे, जिनके पास बी एड डिग्री की डिग्री है, उनको नौकरी मिलना आवश्यक था। हमने अभी जो एग्ज़ाम दिया शिक्षक भर्ती 2019 में, उसमें जो वर्तमान में पहले से नौकरी कर रहे हैं, चाहे वो शिक्षा विभाग या किसी अन्य विभाग में है, वो लोग भी सम्मिलित हुए थे। और निसंदेह सभी को अधिकार है कि वो अगर कलेक्ट डिप्टी कलेक्टर है तो कलेक्टर बन सके, और कलेक्टर है तो फिर उससे बड़े अधिकारी बन सके। ये हर किसी का मौलिक अधिकार होता है, किसी को ग्रोथ करने से नहीं रोक सकते हम, और ये उनका अधिकार भी है और ये जायज़ भी है। लेकिन अगर हम देखें इस पर्टिकुलर आदेश को, तो इससे एक बेनिफिट ये होगा कि जो वास्तव में नीडी नहीं है, नीडी कहने का मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि जिनको अपने लाइफ में प्रोग्रेस करना है वो नीडी नहीं है, बिल्कुल वो भी नीडी है। हर आदमी की नीड होती है कि वो प्रोग्रेस करे। यहाँ पर जो नीडी नहीं है उससे मेरा तात्पर्य ये है, कुछ लोगों को अपनी पोस्टिंग पसंद नहीं आ रही है, कुछ लोगों को लग रहा है कि नहीं यार मेरे को 2000 कम मिल रहा है तो मेरे को 2000 और मिल रहा है, किसी को लग रहा है कि मैं अल्टो में चल रहा हूँ तो मैं स्विफ्ट ले लूँ, जो स्विफ्ट में चल रहा हूँ मर्सिडीज़ में आ जाऊँ, तो मैं उनको नीडी नहीं मानता, ये मेरा व्यक्तिगत विचार है। तो नीडी एक्चुअली में कौन है? नीडी वो है जिसके पास रोजगार का माध्यम नहीं है, जो अपने परिवार का भरण पोषण करने में सक्षम है, जिसके पास एक नियमित स्रोत नहीं है आय का, एक्चुअल में नीडी वो है।
तो इस आदेश से कहीं ना कहीं जो एक्चुअल में नीडी हैं, जो एक्चुअल में अनएम्प्लॉयड है या फिर एम्प्लॉयमेंट जिनके पास है लेकिन वो स्ट्रगल कर रहे हैं अपने जॉब में, उनके लिए एक सुनहरा मौका है। हाँ, जिनको स्विफ्ट डिज़ायर से मर्सिडीज़ में स्विच करना था, जिनको थ्री बी एच के डुप्लेक्स से बंगलों में शिफ्ट करना था, उनके लिए नो नो डाउट ये एक झटका है और वैसे लोग इसका विरोध भी करेंगे। तो उनका विरोध करना मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं मेरा व्यक्तिगत विचार है कि जायज़ नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मुद्दा रोज़गार है, मुद्दा एम्प्लॉयमेंट है कि जो प्रशिक्षित बी एड डी एड धारी हैं, जिनको रोज़गार नहीं मिल पा रहा था, उनको रोज़गार मिलने की संभावना खुल रही है। हम दो साल से जिस चीज़ के लिए संघर्ष कर रहे हैं पदस्थापना के लिए, उसके लिए कहीं ना कहीं एक मार्ग प्रशस्त हो रहा है। हम सरकार के इस आदेश से पूर्णतः सहमत तो नहीं है, लेकिन आंशिक रूप से सहमत हैं, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं हमारी भर्ती के दरवाजे खुल रहे हैं। जो कोरोना में आर्थिक स्थिति हमारी निर्मित हुई है प्रदेश की, उस स्थिति में अगर इस आदेश से अगर हमको नियुक्ति मिलती है तो हमको इस आदेश का स्वागत करना चाहिए। अब हमारे कुछ मित्र हैं जो विरोध कर रहे हैं, कुछ आदर्शवादी हैं निसंदेह, जो बेरोजगार हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं, फिर भी वो इसका विरोध कर रहे हैं। मैं उनके आदर्शों का सम्मान करता हूँ, उनके निर्णय का भी सम्मान करता हूँ, पर मैं उनसे करबद्ध प्रार्थना करता हूँ कि विरोध ना करें, क्योंकि बहुत से ऐसे बेरोजगार लोग हैं जो सच में बहुत बुरी तरह से आर्थिक तंगी का सामना कर रहे हैं। तो नियुक्ति पहले हमको मिल जाए, हमारा प्रथम लक्ष्य नियुक्ति पाना, पदस्थापना पाना होना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि हम अपने आदर्शों से समझौता कर रहे हैं। तो जो आदर्शवादी मित्र हैं हमारे, जो आदर्श के कारण इसका विरोध कर रहे हैं, मैं उनका सम्मान करता हूँ और उनसे प्रार्थना करता हूँ इसका विरोध ना करें, किसी भी तरह के लीगल एक्शन ना लें, क्योंकि वाजिब में बहुत से गरीब बच्चे हैं जिनको इस रोज़गार की बेहद आवश्यकता है। तो उनका सम्मान करते हुए उनको इस भर्ती का हिस्सा बने रहने दें, उनको नियुक्ति पाने दें। सेकेंडरी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आदर्शवादी लोगों को छोड़कर कुछ ऐसे लोग हैं जो पदस्थापना का लोभ कि मैं यहाँ पे जॉब कर रहा हूँ तो मुझे इसमें नियुक्ति मिलेगी तो मुझे ट्रांसफ़र मिल जाएगा, नई जगह पे पदस्थापना मिल जाएगी। कुछ ऐसे लोग हैं जो सेकंड से फर्स्ट, फर्स्ट से फिर मैरिट, मतलब क्या है इंसानों की महत्वाकांक्षा की कोई सीमा नहीं होती और इस, इसमें कोई बुराई भी नहीं है। तो कुछ लोग हैं जो वेतन के लोभ में, वेतन के लोभ हो गए और अन्य जो भी फ़ायदे हैं उनके चक्कर में वो चाहेंगे कि इस आदेश के अनुरूप भर्ती ना हो। तो मेरी उनसे भी प्रार्थना है कि कहीं ना कहीं आप स्थापित हैं, कहीं ना कहीं आप सबल हैं अपने परिवार का खर्च वहन करने के लिए, अपनी समस्याओं का निराकरण करने के लिए, अपनी आर्थिक सम, जो भी जो भी उनकी डिमांड्स हैं उनको फुलफ़िल करने के लिए। तो मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि जो लोग वाजिब में आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं, बेरोजगारी से जूझ रहे हैं, या फिर जो रोज़गार में हैं और जिनका वेतन कम है या फिर कोई भी समस्या है उनके व्यवसाय को लेके, तो उनकी भलाई के लिए थोड़ा सा आप सब सहयोग करेंगे। इससे बेनिफिट ये है कि हम सबको नियुक्ति मिल जाएगी। और चूँकि मैं ये डिमांड और या फिर रिक्वेस्ट उनसे कर रहा हूँ जो जॉब कर रहे हैं कि विरोध ना करें, मैं उनको बताना चाहूँगा कि मैं भी एक नौकरीशुदा व्यक्ति हूँ, मुझे भी वेतन मिल रहा है और चूँकि मेरा चयन पांच अलग अलग उसमें पदों में हुआ है, हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम शिक्षक, सहायक शिक्षक, चार पद वो हो गए, साथ ही व्याख्याता। तो मुझे अगर व्याख्याता की पदस्थापना मिलती है तो मुझे उतना ही वेतन मिलेगा या शायद उससे कम वेतन मिलेगा जितना मुझे वर्तमान में मिल रहा है। मैं फिर भी ये चाहूँगा कि जो सच में ज़रूरतमंद है उन तक जो आवश्यकता है रोज़गार की वो पहुँचे। इसलिए मैं आप सबसे करबद्ध प्रार्थना कर रहा हूँ कि थोड़ा सा संयम रखें। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ सभी से, जो चाहते हैं कि ये आदेश लागू हो और नियुक्ति मिले, जो चाहते हैं आदेश लागू ना हो और नियुक्ति मिले, उन सभी से कि हम सबके लिए प्राथमिक जो प्राथमिकता है वो होनी चाहिए नियुक्ति, रोजगार। हमारे पास में लीगल राइट्स आने दीजिए, हम एक उस विभाग के कर्मचारी हमको बनने दीजिए। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ और विश्वास दिला रहा हूँ कि जो स्टाइपेंड वर्ड जो इस्तेमाल किया गया है सरासर गलत है और इसका विरोध होगा, पर अभी नहीं, नियुक्ति के बाद। जब तक हर एक ज़रूरतमंद को नियुक्ति नहीं मिल जाती, ये पूरी भर्ती जो है कंप्लीट नहीं हो जाती, तब तक किसी तरह का विरोध या इसके अगेंस्ट कोई भी पिटीशन या केस फाइल ना करें, इसके विरोध में ना जाएं और इसके विरोध में किसी तरह का प्रदर्शन ना करें। मैं जान रहा हूँ कहीं ना कहीं हम अपने स्टैंडर्ड से कहीं ना कहीं एक तरह से समझौता कर रहे हैं, पर ऐसा नहीं है। कभी कभी डिप्लोमेटिक होना पड़ता है, कभी कभी पॉलिटिक्स करना पड़ता है। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि हम मतलब पॉलिटिक्स कर रहे हैं या फिर कोई प्रपंच रच रहे हैं, पर ये बोल रहा हूँ कि जब अधिकार लेना हो और अधिकार नहीं मिल रहा हो तो पहले अधिकार ग्रहण कर लो और उन अधिकारों में जो कटौती की गई है उसकी लड़ाई अधिकार पाने के बाद लड़ो। तो बस इतनी ही मेरी प्रार्थना है कि पहले आप लोग नियुक्ति ले लीजिए, पहले आप लोग ज्वाइनिंग ले लीजिए, आप लोग नौकरी पा लीजिए सभी से जो वर्तमान में जॉब में है, जो जॉब में नहीं है, जिनको रिक्वायरमेंट है, जो अपना अपडेशन या प्रोग्रेस आते हैं, वो सभी से बोल रहा हूँ कि आप ज्वाइनिंग लेना चाहते हैं तो लीजिए, है ना। और इसको पहले आप ज्वाइन कर लीजिए, उसके बाद में जब हम सभी को नियुक्ति मिल जाएगी, सभी पदों पे भर्ती हो जाएगी, नियुक्ति हो जाएगी, उसके बाद हम इसकी विधिवत लड़ाई लड़ेंगे, है ना। तर्कसंगत तरीके से सभी के अभिमत से लड़ाई लड़ेंगे। और जो वास्तविक अधिकार है हमारा, चूँकि भर्ती का गजट नियमित भर्ती के लिए था, चूँकि भर्ती की जो भी प्रक्रिया थी वो नियमित शिक्षकों की थी, है ना। और कहीं ना कहीं हमारे आर्थिक के साथ साथ जो हमारा मतलब एक सम्मान था कि हमको एक नियमित शिक्षक के रूप में पदस्थापना मिलनी थी, वो हमसे छिन रही है। मैं स्वयं स्वीकार कर रहा हूँ इस चीज़ को, है ना। तो ये जो स्टाइपेंड वर्ड इन्होंने जो इस्तेमाल कर दिया है सरासर गलत है। अगर स्टाइपेंड वर्ड इस्तेमाल नहीं करते तो भी कहीं ना कहीं हम सहमत हो जाते हैं, पर उन्होंने स्टाइपेंड वर्ड जो इस्तेमाल किया है वो गलत है। हम इसके विरुद्ध बाद में कार्रवाई करेंगे। वर्तमान में नियुक्ति होने दीजिए, सभी नौकरी पा लीजिए। उससे बेनिफिट ये है कि आप सबको आधिकारिक रूप से लड़ाई लड़ने का अधिकार मिल जाएगा, क्योंकि आप विभाग के कर्मचारी होंगे, पहला। सेकेंडरी, आप सबको नियमित वेतन मिलेगा तो आप कोर्ट कचहरी के खर्च को वहन करने के लिए सक्षम हो जाएंगे। तीसरा, अगर अभी हम नियुक्ति के पूर्व विरोध करते हैं तो हमारी नियुक्ति और ये पूरी भर्ती खटाई में लटक जाएगी।
तो पहले जो हमारी सबसे पहली प्राथमिकता है नियुक्ति, वो पाई है। सेकेंडरी, आप विभाग के कर्मचारी बन के आधिकारिक रूप से लड़ाई लड़ने के लिए आप उस स्थान पर पहुँच जाइए, अधिकार पा लीजिए। तीसरी चीज़, जो हमारे साथ अन्याय हुआ है या होने वाला है, स्टाइपेंड शब्द पे जा रहा हूँ मैं बार बार। वेतन क्या है, वेतन से समझौता किया जा सकता है पर सम्मान से नहीं किया जा सकता, अधिकारों से नहीं किया जा सकता। तो स्टाइपेंड जो वर्ड है, मैं देखिए मैं भी, भी बोल रहा हूँ सत्तर अस्सी नब्बे परसेंट मैं इसके विरोध में नहीं हूँ। ठीक है, प्रदेश की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है तो हमको सहयोग की भावना से कर लेना चाहिए काम, लेकिन स्टाइपेंड वर्ड जो है वो गलत है, हमको उसके विरुद्ध जाना है। तो हमको कब जाना है उसके विरुद्ध? जब हम नियुक्ति पालेंगे, जब हम आधिकारिक रूप से विभाग के कर्मचारी बन जाएंगे। पहले से विरोध करेंगे तो हंड्रेड परसेंट मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि ये नियुक्ति खटाई में पड़ जाएगी। वैसे भी हम बहुत कष्ट में हैं, वैसे भी ये विलंब होना है और विलंब होगा। तो आप सबसे प्रार्थना है इसको और ना खींचें, इसको होने दें। साथ ही मैं बता देता हूँ कि जो लोग वर्तमान में एकदम अपने सर में कपड़ा बांध लिए कि नहीं अब तो जाए रहेंगे, अपन कोर्ट केस करेंगे, मैं उन सभी मित्रों से पुनः हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि कुछ लोगों के निजी स्वार्थ के लिए हज़ारों लोगों के जीवन से मत खेलिए। अगर आप सच में अधिकार के लिए लड़ रहे हैं, आदर्श के लिए लड़ रहे हैं, तो पहले नियुक्ति लीजिए। नियुक्ति के बाद इस लड़ाई को हम सब मिलकर लड़ेंगे, मैं आपको विश्वास दिला रहा हूँ, पर नियुक्ति के पूर्व नहीं। और यदि नियुक्ति के पूर्व कोई वाद दायर करता है, नियुक्ति के पहले कोई विवाद उत्पन्न करता है, तो निसंदेह वो सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए लड़ रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो वर्तमान में ज़्यादा वेतन पा रहा है, कहीं ना कहीं वो एक नियमित शासकीय कर्मचारी है और उससे एक अस्थायी नौकरी और कम वेतन में काम करना उसको पसंद नहीं आ रहा है, तो इसलिए वो इसका विरोध करेगा। अदरवाइज जो सच में सभी की भलाई चाह रहा है, सभी के हितों के लिए लड़ना चाह रहा है, सबकी अच्छाई चाह रहा है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो नौकरी चाह रहा है नियमित, वो इसका विरोध नहीं करेगा। तो जो अगर ऐसा कुछ सोच रहे हैं या दिग्भ्रमित हो गए हैं या किसी के बहकावे में आ गए हैं, या फिर जो हमारे जो भी मित्र हैं जिसके लिए लड़ाई लड़ने को तैयार हो गए हैं, उनसे मेरी पुनः प्रार्थना है, मत लड़िए लड़ाई अभी, समय दीजिए, नियुक्ति लीजिए। नियुक्ति के बाद हम सब आपके साथ में हैं, आप हमारे साथ में हो, हम सब मिलकर इसकी लड़ाई लड़ेंगे, स्टाइपेंड वर्ड के लिए लड़ाई लड़ेंगे, तनख्वाह के लिए लड़ाई लड़े चाहे ना लड़े, पर स्टाइपेंड के लिए जरूर लड़ेंगे। हमको स्टाइपेंड नहीं चाहिए, हम कोई प्रशिक्षु नहीं है, हमने प्रशिक्षण प्राप्त कर लिया, बी एड डी एड कर लिया हमने, हम प्रशिक्षित हैं, पहली चीज़। तो हमको ये प्रशिक्षु जो शब्द इस्तेमाल होता है ना, स्टाइपेंड, हमको नहीं चाहिए जी, हमको नियमित वेतन चाहिए। हम शासकीय कर्मचारी होंगे, हमको शासकीय कर्मचारी का सम्मान, शासकीय कर्मचारी का वेतन चाहिए, हमको स्टाइपेंड नहीं चाहिए, पहली बात। हमको विधिवत पे स्केल चाहिए। हम भले आप हमारे वेतन से कटौती कीजिए, हमको वो स्वीकार है। तीन साल हम प्रोबेशन के लिए भी तैयार हैं, तीन साल आप हमारे वेतन से कटौती कीजिए, सत्तर अस्सी नब्बे परसेंट दीजिए, हम उसके लिए भी तैयार हैं, लेकिन हम वेतन के रूप में लेंगे और वेतन के जो पे स्केल होते हैं, जो सिस्टम होता है, जो डिडक्शंस होते हैं, उन सब के साथ लेंगे। स्टाइपेंड शब्द का इस्तेमाल हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, लेकिन नियुक्ति के बाद हम विरोध करेंगे, नियुक्ति के बाद हम लड़ाई लड़ेंगे, नियुक्ति के बाद में हम अपने अधिकारों का का संरक्षण करेंगे, नियुक्ति के बाद, नियुक्ति के पूर्व नहीं। मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर अपने विरोध किया भी अगर हमने कोई भी लीगल एक्शन लिया या फिर किसी भी स्तर पर, चाहे वो राजनीतिक स्टेप हो या फिर हम मीडिया का सहारा लें, हम अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारेंगे। हम इस आदेश को ही अपना शक्ति बनाकर अब शासन को पंच करेंगे कि आपने ये आदेश निकाल दिया ना, आपने अपना पक्ष रख लिया शासन, अब आप हमारी नियुक्ति करिए। आप तो हर शर्त को अपना थोप रहे हैं, हमको स्वीकार है, आपके हर शर्त स्वीकार है, हम सशर्त आपकी नियुक्ति आदेश का इंतज़ार कर रहे हैं। अब हमको दबाव डालना शासन पर, विरोध नहीं करना है। बस इतनी आप सबसे प्रार्थना है। मेरा वॉइस नोट सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और प्लीज़ शांत दिमाग से, शांत मन से इस बारे में विचार करिएगा।